नमस्कार, मेरा नाम dr kaurabhi zade है। मैं वैस्कुलर स्पेशलिस्ट हूँ पुणे में। आज के इस वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे कि थायराइड में आने वाली सूजन का कुछ Non Surgical Treatment है क्या। सबसे पहले तो हम ये समझें कि ये सूजन क्यों आती है। बहुत बार जो आयोडीन के इम्बैलेंस में थायराइड की जो ग्रंथि है वो अलग तरीके से बढ़ना शुरू हो जाती है। बहुत बार आपने देखे होंगे किसी के गले में ऐसे बड़ा-बड़ा सूजन आ जाता है, किसी को खाना निगलने में तकलीफ होती है, किसी को कभी-कभी श्वास लेने में उस वजह से तकलीफ होती है। तो ये जो थायराइड में होने वाली गांठ है जिसको Goiter बोला जाता है, ये प्रेशर को बनाती है आपके नेक के अराउंड। बहुत जो यंग फीमेल्स होती है या जिनका एज कम होता है उसमें cosmetically कई बार वो बड़ा-बड़ा दिखता है। तो क्या इसका सिर्फ सर्जिकल ट्रीटमेंट है या Non Surgical Treatment भी पॉसिबल है, ये हम समझने की कोशिश करेंगे। Traditionally अगर देखा जाए तो इसका ट्रीटमेंट है कि Surgery करके उतना थायराइड को निकाल दिया जाता है, ठीक है, और बाकी थायराइड जो है वो सप्लीमेंट से बाकी नॉर्मली फंक्शन करता है। बट इस चीज़ को नॉन सर्जिकली या मिनिमली इन्वेजिवली भी ट्रीट किया जा सकता है। इसको बोलते हैं radio frequency ablation या RFA। इसमें क्या होता है, एक छोटी सी नीडल जो ब्लड सैंपल के लिए आप जो नीडल जाती है आपके हाथ में, बस उतनी ही बड़ी नीडल होती है ये, जो थायराइड में आने वाली सूजन में अंदर डाली जाती है और वो नीडल के थ्रू ये जो एबनॉर्मली बढ़ा हुआ थायराइड या Goiter है उसको इंटरनली बर्न किया जाता है या जला दिया जाता है, जिससे ये धीरे धीरे श्रिंक होता है। ये पूरी प्रोसीजर में आपको कहीं पर भी टाका नहीं होता है और ये एंटायर प्रोसीजर जो RFA नाम की प्रोसीजर है, लोकल एनेस्थीसिया यानी उतने ही भाग की भूल देकर किया जाता है। धीरे धीरे थायराइड की सूजन कम होना शुरू हो जाती है और आपको जो उसके वजह से होने वाला प्रेशर है या कॉस्मेटिक डिफॉर्मिटी है वो करेक्ट हो जाती है। थायराइड का जो भी सूजन है या उससे रिलेटेड जो प्रॉब्लम है, हर पेशेंट को Surgery की ज़रूरत नहीं है। इसको मिनिमली इन्वेजिव या नॉन सर्जिकली भी ट्रीट किया जा सकता है। इस वीडियो रिलेटेड अगर आपको कुछ क्वेरीज है या क्वेश्चन है तो आप नीचे दिए हुए नंबर पे मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।